नमस्कार to all my dear students, welcome back to our own platform. Myself Saloni Singh, your chemistry NEET UG mentor. की हालचाल बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? सो माय डियर स्टूडेंट्स, जो भी neet 2025 को टारगेट कर रहा है उन बच्चों के लिए चैप्टर वाइज वेटेज जो हाल फिलहाल ही अपडेट हुए हैं 2024 के एग्जामिनेशन के बाद, जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपका भी टारगेट है कि मुझे CHEMISTRY में 180 ऑन 180 स्कोर करना है, भले आप ड्रॉपर हो या पहली बार neet 2025 का एग्जाम देने जा रहे हो, अपीयर होने जा रहे हो इस साल, दोनों ही सिनेरियोज में आपको चैप्टर वाइज वेटेज का आइडिया CHEMISTRY syllabus का डेफिनेटली होना चाहिए, क्योंकि जितना भी कंटेंट ऑनलाइन अवेलेबल है उसमें प्रीवियस syllabus से रिलेटेड एनालिसिस दे रखे हैं जो आपको अननेसेसरी कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे बच्चों। इसीलिए मेक श्योर करो कि आज का ये डिटेल्ड एनालिसिस वीडियो जो आपकी Saloni mam ने स्पेशली बैठ के किया है, शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए, क्योंकि बेटा जो NTA ने neet ka syllabus है वो 2024 में अपडेट किया था, कई सारे चैप्टर्स डिलीट कर दिए थे। अब जो डिलीटेड चैप्टर्स हैं उनके मार्क्स किन नए चैप्टर्स के अंदर ट्रांसफर हुए, ये 2024 के एग्जाम के बाद थोड़ी क्लैरिटी आई है। और अगर आपके दिमाग में वो क्लैरिटी रहेगी तो आप उन क्वेश्चंस को, आप उन चैप्टर्स को, उनके कॉन्सेप्ट्स को और अच्छे से तैयार करेंगे, उन पे ज्यादा समय देंगे और उनको और अच्छे से करने की कोशिश करेंगे। हालांकि इस बार का जो पेपर था वो काफी सीबीएसई लेवल था, लेवल काफी इजी था बच्चों, इसीलिए अब स्कोर करना उतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इसीलिए कट ऑफ भी हाई जा रहा है। तो कट ऑफ तो हाई जाता रहेगा, लेकिन पहले हमें CHEMISTRY syllabus का चैप्टर वाइज वेटेज की क्लैरिटी 100% होनी चाहिए और वो चीज मैं आपको पूरा एकदम क्लियर कर दूंगी बेटा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि जो हमारा NTA है वो ये कहता है कि आपको 11वीं और 12वीं का syllabus पूरा तैयार करना है NEET के लिए, करेक्ट। टोटल 45 क्वेश्चंस होंगे आपके CHEMISTRY के, जिसके अंदर section A and section B होगा। सेक्शन ए के अंदर 35 क्वेश्चन होंगे, सेक्शन बी के अंदर 15 क्वेश्चन होंगे। अब इन 15 क्वेश्चन में से भी आपको सिर्फ 10 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। 15 में से कोई भी 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, यानी सेक्शन बी ऑप्शनल होता है, आप उसमें 5 क्वेश्चन छोड़ सकते हैं अपनी मर्जी से, ठीक है। जो आपको नहीं आता है वो आप छोड़ सकते हैं, जो आते हैं वो आप ले लीजिए। तो 35 प्लस 10, 45 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। अब होता क्या था पहले, होता क्या था पहले बेटा, जो आपका ओल्ड syllabus था, अगर आप ओल्ड syllabus गो थ्रू करोगे तो उसके अंदर कुल मिला के 30 चैप्टर्स थे, लेकिन जो आपका नया syllabus आया है उसके हिसाब से आपके पास कुल मिलाकर कितने चैप्टर्स हैं, 21 चैप्टर्स।
21 चैप्टर्स अपडेट हुए हैं 2024 में और वही चैप्टर्स कैरी फॉरवर्ड होंगे 2025 में। अगर मैं 11th और 12th का इंडिविजुअल एनालिसिस देखूं तो ग्यारहवीं का जो सिलेबस होता है बेटा उसमें से 58% पेपर बनता है आपका। ग्यारहवीं के सिलेबस में से 42% और बारहवीं के सिलेबस में से 58% क्वेश्चंस आते हैं, यानी लगभग 50-50 है। आपको दोनों अच्छे से तैयार करना होगा। अगर आप ट्वेल्थ में हो अभी तो भी आपको इलेवेंथ का सिलेबस पढ़ना स्टार्ट कर देना चाहिए। जो बच्चे इलेवेंथ में हैं फोकस करके पढ़िए और 2026 को अच्छे से टारगेट करिए। चलिए देखते हैं अब हुआ क्या है, क्यों हमें ये वीडियो बनाने की जरूरत पड़ी बच्चों। पहले ये 45 क्वेश्चंस जो थे वो 30 चैप्टर में से पूछे जाते थे, लेकिन अब ये 45 क्वेश्चन सिर्फ 21 चैप्टर में से पूछे जाएंगे। तो ये 21 चैप्टर कौन से हैं और किन चैप्टर्स के वेटेज बढ़ गए हैं, उन पर हमें ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। चलिए फटाफट से देखते हैं NEET 2025 chemistry syllabus. So class 11th के अंदर बच्चों some basic concepts of chemistry, यानी आपका मोल कॉन्सेप्ट वाला टॉपिक, ये बहुत ज्यादा हाई वेटेज नहीं है बट इसके कॉन्सेप्ट्स बहुत सारे दूसरे चैप्टर्स में यूज होते हैं। फिर आता है आपका रेडॉक्स रिएक्शन जो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के साथ कनेक्टेड रहता है और इस पर से भी अच्छे खासे क्वेश्चन बनते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ एटम, ध्यान रखना है स्ट्रक्चर ऑफ एटम में आपको रूदरफोर्ड की लिमिटेशन तक चैप्टर को नहीं करना है। चैप्टर को आप शुरू कहाँ से कर रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन वाले पार्ट से। उससे पहले जो Dalton atomic theory, Thomson model, Rutherford model, उसकी लिमिटेशंस, वो चीजें आपको नहीं पढ़नी है। वो बहुत ही रिपीट मोड पे आप काफी स्टैंडर्ड से पढ़ रहे हो, वो डिलीट हो चुका है। उसके आगे का पूरा चैप्टर स्ट्रक्चर ऑफ एटम का इंक्लूडेड है। फिर आता है आपका thermodynamics. Thermodynamics again very important chapter. Equilibrium आपके दो पार्ट हैं, केमिकल एंड आयोनिक, एंड दोनों में कॉन्सेप्ट्स बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिए हुए हैं। Organic chemistry some basic principles and technique, इसके अंदर आपका ऑल ऑर्गेनिक का बेसिक जो आप जीओसी बोलते हो, आईयूपीएसी बोलते हो, आइसोमेरिज्म बोलते हो बेटा, जो हम अलग-अलग नाम से ये टॉपिक्स करवाते हैं वो इस सेगमेंट में कवर हो जाते हैं। उसके बाद आता है हाइड्रोकार्बन, जिसके अंदर अल्केन, अल्कीन एंड अल्काइन, ये तीनों फंक्शनल ग्रुप्स कवर होते हैं। फिर periodic classification and chemical bonding. Chemical bonding बहुत ही बेसिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर आपकी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए। आपको अगर ऐसा है कि मैम मैं ट्वेल्थ में हूँ, मुझे इलेवेंथ के कौन से चैप्टर से शुरुआत करनी चाहिए जिससे मुझे हेल्प मिलेगी, I would suggest start with structure of atom, periodic classification, chemical bonding. ये चैप्टर्स अगर आपने कर लिया, आपको एक ओवरऑल व्यू दिखेगा कि हमें CHEMISTRY में आगे के चैप्टर्स को किस तरीके से करना है, कॉन्सेप्ट्स आपको समझ में आने लगेंगे। फिर आता है principles related to practical organic chemistry, जहां पर आपके वॉल्यूमेट्रिक टाइट्रेशन, जो आप स्कूल लेवल पे इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में Practicals कैरी फॉरवर्ड करते हो, जैसे सॉल्ट एनालिसिस, वॉल्यूमेट्रिक टाइट्रेशन, ये सारे टॉपिक्स इंक्लूडेड हैं। समझ में आ रहा है? और ये जो प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक CHEMISTRY है ये आपको इस चैप्टर के अंदर भी थोड़ी मिल जाएगी, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव एनालिसिस वाले पार्ट में। फिर आता है पी ब्लॉक का पार्ट वन जो आपके क्लास इलेवेंथ में है। अब देखो ये तो नया syllabus है क्लास इलेवेंथ का, पहले क्या syllabus था, तो पहले के कौन से चैप्टर्स थे, तो पहले बेटा इसके साथ साथ इन चैप्टर्स के साथ साथ स्टेट्स ऑफ मैटर था, हाइड्रोजन था, एस ब्लॉक था और एनवायरमेंटल CHEMISTRY था। लेकिन अब ये जो चैप्टर्स हैं ये डिलीटेड चैप्टर्स में काउंट होते हैं। अब जरा इमेजिन करो इन चार चैप्टर में से हर चैप्टर में से ऑन एन एवरेज एक क्वेश्चन आता था पेपर के अंदर। स्टेट्स ऑफ मैटर से एक आता था, हाइड्रोजन से आता था, एस ब्लॉक से आता था, एनवायरमेंटल CHEMISTRY से एक क्वेश्चन आता था। अब ये चार क्वेश्चन इन चैप्टर्स के अंदर रीडिस्ट्रीब्यूट हुए हैं, जो हमारा फाइनल syllabus है जो नेक्स्ट ईयर आपको आने वाला है। तो ये चार क्वेश्चन किधर गए वो भी मैं आपको बताऊंगी। आइए एक बार फोकस कर लेते हैं class 12th के syllabus पर भी। class 12th के syllabus में सोल्यूशन अच्छे से करना है आपने, केमिकल काइनेटिक्स, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ऑर्गेनिक में घुसते ही हमारे पास halo alkanes, halo arenes, alcohol, phenol, aldehyde, ketone, amines, biomolecules. और इनऑर्गेनिक में जब आप घुसते हो तो coordination compound, D N F block and P block, ये चैप्टर्स class 12th के syllabus में इंक्लूडेड हैं। पहले कौन से थे? अब देखो पुरानी किताबें भाई बहनों की पड़ी होती हैं घर पे, है ना, और पुराने पीडीएफ्स ऑनलाइन भी अवेलेबल हैं। तो ओवरऑल मैं ये कहूँ कि बहुत सारा कंटेंट प्रीवियस का इंटरनेट पे और आपके ऑफलाइन सोर्सेज में भी अवेलेबल है, तो हमें क्लियर होना चाहिए कि ये चैप्टर्स हमें बिल्कुल नहीं करने हैं। Solid state, metallurgy, polymer chemistry in everyday life, surface chemistry, ये सब डिलीटेड थे और ये डिलीटेड है बेटा, और इन सब में से एक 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 क्वेश्चन आता था। अब जरा देखिए ऑन एन एवरेज यहाँ से पांच चैप्टर कट हुए और यहाँ से चार चैप्टर, फाइव प्लस फोर नाइन, किसी के दो क्वेश्चन भी ऑन एन एवरेज आ जाए तो बच्चों हमारे पास टोटल दस क्वेश्चन एक्स्ट्रा यानी फोर्टी मार्क्स। अब ये चालीस नंबर या ये दस क्वेश्चन का वेटेज कहां पर रीडिस्ट्रीब्यूट हुआ जो हमें 2024 के पेपर में देखने को मिला, लेट्स अंडरस्टैंड दैट। तो बच्चों मैक्सिमम वेटेज अगर आप देखो class 11th एंड class 12th के अंदर, तो क्लास 11th के अंदर मैक्सिमम वेटेज अगर कोई लेकर गया है, मैक्सिमम वेटेज मतलब कि उसके अंदर तीन या तीन से ऊपर क्वेश्चन आ रहा है, थ्री या more than three questions are coming in that, तो उसके अंदर आपके पास है इक्विलिब्रियम, क्योंकि आयनिक भी है और आपके पास उसका केमिकल भी है, तो आयनिक और केमिकल दोनों मिला के तीन, तीन, दो से तीन क्वेश्चन होते ही हैं, तीन ऑन एन एवरेज पकड़ के चलो। केमिकल बॉन्डिंग के अंदर से भी तीन क्वेश्चन आते ही आते हैं। वीएसईपीआर थियोरी तो बहुत अच्छे से कर लेना, हाइब्रिडाइजेशन अच्छे से कर लेना, एमओटी थियोरी अच्छे से कर लेना, ये लोग जान हैं इस चैप्टर की।
फिर आते हैं जीओसी विथ आईयूपीएसी, जो मैंने आपको सिखाया कि some basic principles and technique of organic chemistry, उसके अंदर ही आते हैं। और जनरल ऑर्गेनिक chemistry में से कई सारे बेसिक क्वेश्चंस पिकअप होते हैं, तो ये मैक्सिमम वेटेज। जब ग्यारहवीं का syllabus फोकस कर रहे हो, इन टॉपिक्स को बहुत अच्छे से करना है, इनके कॉन्सेप्ट्स आपके हंड्रेड परसेंट क्लियर होने चाहिए, इनके नंबर ऑफ क्वेश्चन प्रैक्टिस भी आपकी ज्यादा होनी चाहिए। Along with that P block, P block का पार्ट वन एंड पार्ट टू दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। हालांकि इस बार पी ब्लॉक में से ज्यादा क्वेश्चन नहीं आए थे, इस बार आपके क्वेश्चन ज्यादा किस में से बने थे वो भी बताती हूँ। वैसे ही अगर आप बारहवीं का syllabus देख रहे हो तो इसके अंदर जो ऑर्गेनिक वाला पार्ट है उसमें जो फंक्शनल ग्रुप में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है, जैसे कि aldehyde, ketone and carboxylic acid, इनके अंदर ऑक्सीजन दिखता है आपको। अल्कोहल, फिनॉल, ईथर, इनके अंदर ऑक्सीजन या नाइट्रोजन दिखता है, ठीक है। तो ऑक्सीजन वाले जो भी फंक्शनल ग्रुप हैं वो चैप्टर्स का मैक्सिमम वेटेज रहा। और उसमें भी क्या पूछा गया मेजरली, भाई साहब नेम रिएक्शंस। बच्चों को इतनी रिएक्शंस याद रखनी पड़ती है कि वो नेम रिएक्शंस में कंफ्यूज रहते हैं, और मैक्सिमम क्वेश्चन नेम रिएक्शन से बनी हुई है इन चैप्टर्स के अंदर, तो इनके नेम रिएक्शन तो बहुत अच्छे से करने हैं। उसके बाद आते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री यूजुअली इलेवेंथ के रेडॉक्स के साथ पढ़ा जाता है बच्चों, और इन दोनों को मिलाकर तीन क्वेश्चन के आसपास लगभग आया ही था एग्जाम के अंदर। गेटिंग इट? तो रेडॉक्स के कुछ कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रो में जा रहे हैं, इलेक्ट्रो के कुछ कॉन्सेप्ट रेडॉक्स में जा रहे हैं, तो हम उसको क्लासिफाई नहीं करेंगे, दोनों को मिला के आपके तीन क्वेश्चन आए थे। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के इस बार ज्यादा क्वेश्चन थे क्योंकि इनऑर्गेनिक chemistry में आपके पास चैप्टर्स ही कितने थे, समझ रहे हो? S block deleted, hydrogen deleted, P block से एक ही क्वेश्चन आया था। और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के साथ ही हम डी एंड एफ ब्लॉक भी काउंट कर लेते हैं क्योंकि वो सब ट्रांजिशन एलिमेंट्स वाले ही कोऑर्डिनेशन कंपाउंड दिखाते हैं। तो basically D and F block and coordination compound, इन चैप्टर पे आपको खास फोकस करना है। अभी से पढ़ना शुरू कर दिया है, इन चैप्टर्स को बिल्कुल भी हल्के में मत लेना, सारी चीजें एकदम क्लियर होनी चाहिए। एनसीईआरटी के बुक लेवल के सारे रिएक्शन एकदम क्लियर होने चाहिए, इलेक्ट्रो के सारे न्यूमेरिकल्स, टेक्स्ट बुक के अंदर के, बुक बैक के और प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन, सब कुछ करना है आपको। D and F block and coordination compound के अंदर बच्चों पहले तो एनसीईआरटी बहुत अच्छे से पढ़ी होनी चाहिए, लाइन बाय लाइन हर हर कंडीशन आपको याद होनी चाहिए। तो ये हो गया मैक्सिमम वेटेज वाले चैप्टर, यानी अप्रोक्सीमेट तीन क्वेश्चन यहां से उठते हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं मिनिमम वेटेज वाले चैप्टर्स, जिनका वेटेज मैं ये कह सकती हूँ कि दो क्वेश्चन जितना है, दो क्वेश्चन मैक्स टू मैक्स यहाँ से आते हैं। क्लास इलेवेंथ में पढ़ते हो तो थर्मो देख लो, structure of atom and hydrocarbon, in chapters पे फोकस करना है। And minimum weightage class twelfth वाले पे solution, chemical kinetics and haloalkanes. मैं आपको ये पूरा पीडीएफ chemistry by saloni singh के TELEGRAM चैनल पर भेज दूंगी।
ये प्रिंट आउट निकलवा कर अपने डेस्क के ऊपर लगा लो ताकि जब भी पढ़ने बैठो आपको याद रहे कि आपको किन चैप्टर्स को ज्यादा समय देना है। मैक्सिमम दो क्वेश्चन है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन आने के चांसेस कहाँ से होते हैं, ये एकदम छुड़वैये चैप्टर, ठीक है। Biomolecules, amines and mole concept. Mole concept भले ही एक क्वेश्चन आ रहा है डायरेक्टली, बट इनडायरेक्टली ये हर चैप्टर में यूज हो रहा है। तो basically bio amines and mole concept आप ठंड रख के कर सकते हो, बाकी आपको इन चैप्टर्स पे तो एक्सेसिव फोकस करना है, आप बिल्कुल मिस आउट नहीं कर सकते, ठीक है बच्चों। ये मैंने आपको क्लैरिटी दे दी ओवरऑल CHEMISTRY syllabus की वेटेज के साथ बच्चों। अब यहाँ पर ये आपका फ्लो चार्ट है, बेसिकली जो क्लैरिटी मैंने आपको दी फिजिकल, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक की, वो आप देख सकते हो। पार्ट वन जहां पर भी लिखा है वो ऑर्गेनिक CHEMISTRY इलेवेंथ के लिए होगा, और ये इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के लिए हो गया, और ये फिजिकल CHEMISTRY के लिए हो गया, ठीक है। फिजिकल CHEMISTRY ट्वेल्थ की बीस परसेंट, ट्वेल्थ की बीस परसेंट ऑर्गेनिक CHEMISTRY और इनऑर्गेनिक पंद्रह परसेंट। ये वेटेज चार्ट है जहां पर आपको ये समझ आ जा रहा है कि भाई मेरे को कहाँ पर ज्यादा ध्यान देना है। एक बार ये क्लैरिटी लग जाती है बच्चों तो आप अपना हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं। अब क्योंकि हमारा syllabus बहुत लिमिटेड है, जहां पर हमें इक्कीस चैप्टर्स करने हैं और उन इक्कीस चैप्टर्स में भी हमें फोकस करना है। सबसे पहले अगर आप इस साल का भी पेपर देखें तो सबसे पहले हमें फोकस करनी है अपनी एनसीईआरटी। एनसीईआरटी फोकस करनी है, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस करने हैं, बार-बार मल्टीपल रिवीजन करना है। ये जो बच्चा कर रहा है उसे 180 ऑन 180 के टारगेट को रीच आउट करने में बहुत हेल्प मिलेगी। मैं ये नहीं कह रही कि आप 100% एक्यूरेसी अचीव कर लेंगे, इट्स ऑल अबाउट प्रैक्टिस। जो जितना प्रैक्टिस कर सकता है वो उतना रेडीली इस गोल को अचीव कर पाएगा। अब मैं आपकी इस प्रोसेस में कैसे हेल्प कर सकती हूँ बच्चों, तो यहाँ पर लगातार आपको class 12th के NEET के कंटेंट अलोंग विद जो बच्चे बोर्ड्स की भी तैयारी कर रहे हैं उन दोनों के लिए मैं यहाँ पर कंटिन्यूअस CHEMISTRY को लेकर गाइडेंस देती रहूंगी। तो मेक श्योर करिए कि इस फैमिली का हिस्सा बन जाइए और इस वीडियो पर अपना प्यार जरूर दीजिएगा ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स तक ये क्लैरिटी ऑफ, uh, syllabus पहुंचे और जो बच्चे कंफ्यूज होकर प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिन्हें आइडिया नहीं है, स्पेशली अगर मैं बात करूं हमारे यूपी बिहार के बच्चे जहां पर रिसोर्सेज की कम अवेलेबिलिटी है, ऐसे बच्चों तक ये वीडियो डेफिनेटली पहुंचनी चाहिए जहां पर बच्चे को एक गाइडेंस मिले, एक मेंटोर मिले जो उनको गाइड करे कि बेटा इसको ऐसे पढ़ना है, है ना। हमेशा एक लैक रहता है ना अगर आप सबसे बड़े भाई बहन हो किसी भी घर में, क्योंकि आई हैव फेल्ट तो I can share it with you. तो अगर आप बड़े भाई बहन होते हो तो अक्सर एक गाइडेंस की कमी होती है, क्योंकि Nobody is above you जिसने ऑलरेडी ये पाथ कवर किया है। तो आप मुझे एज योर मेंटोर कंसीडर कर सकते हो। NEET की एंटायर प्रिपरेशन एंड जर्नी के दौरान कहीं पर भी आपको दिक्कत होती है, आप TELEGRAM पे कनेक्ट कर सकते हो बेटा, chemistry by saloni singh। और एल्स अगर आपको लगता है कि मैम TELEGRAM पे आप रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हो, आप INSTAGRAM पे डीएम कर सकते हो। अभी तक जितने भी बच्चों ने किया है मैंने सबके प्रॉब्लम के सोल्यूशन दिए हैं। I have connected personally with those students. तो टेंशन नहीं लेना है, क्लैरिटी के साथ लक्ष्य का पूरा आइडिया होगा तो उस पर फोकस कर पाओगे। और बहुत जल्द हम सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं NEET के बच्चों के लिए, बोर्ड्स के बच्चों के लिए। So stay tuned, all the best for your preparation. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, love you all, bye bye.